कांग्रेस नेता नवजोत सिंह सिद्धू द्वारा cancer के इलाज को लेकर जारी उनके बयान पर रोक की मांग वाली याचिका पर दिल्ली High Court ने सुनवाई करने से मना कर दिया। दरअसल दिल्ली High Court में एक याचिका दाखिल की गई थी और उस याचिका में ये मांग की गई थी कि नवजोत सिंह सिद्धू, जिन्होंने हाल ही में यानी कि 21 नवंबर को जो प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने अपनी पत्नी की इलाज के लिए आयुर्वेदिक आहार का एक बड़ा फायदा बताते हुए अपनी राय व्यक्त की। हालांकि इस पूरे उनकी इस राय पर रोक लगाने के लिए दिल्ली High Court में एक अर्जी दाखिल की गई थी और ये मांग किया गया कि जिस तरह से नवजोत सिंह सिद्धू ने ये बयान दिया उससे तमाम जो मरीज cancer से अभी भी जूझ रहे हैं उनमें बहुत कंफ्यूजन फैल गया है। लेकिन दिल्ली High Court ने इस पूरे याचिका पर सुनवाई करने से मना कर दिया और ये कहा कि नवजोत सिंह सिद्धू को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का मौलिक अधिकार है और, और नवजोत सिंह सिद्धू ने अपनी राय व्यक्त की थी, इसमें न्यायिक हस्तक्षेप की कोई आवश्यकता नहीं है। हालांकि दिल्ली High Court ने इस पूरे मामले को सिरे से खारिज कर दिया। वहीं याचिकाकर्ता को यह भी नसीहत दी कि अगर वो नवजोत सिंह सिद्धू की इस राय से असहमत हैं तो वो अपनी बात उनके समक्ष रखें, अपनी भी राय वो व्यक्त करें, लेकिन इस तरह से याचिका दाखिल ना करें। बहरहाल आपको बता देते हैं कि नवजोत सिंह सिद्धू की जो पत्नी हैं वो cancer से पीड़ित थीं और हाल ही में 21 नवंबर को नवजोत सिंह सिद्धू ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया था और उस आयोजन में नवजोत सिंह सिद्धू ने यह बताया कि उन्होंने अपनी पत्नी के आहार और जीवन शैली में कुछ बदलाव किए, जिसकी वजह से जो cancer जैसा एक दुर्गम और कहा जाए एक गंभीर बीमारी है उस पर कहीं ना कहीं जीत पाई और अब इस cancer के इलाज से बहुत ज़्यादा इस पूरे मामले में उनको फ़ायदा है। हालांकि इस पूरे बयान से जो डाइट प्लान नवजोत सिंह सिद्धू ने शेयर किया था उससे तमाम लोगों ने इस पर सवाल भी खड़े किए और तमाम डॉक्टर्स का ये कहना था कि cancer का इलाज दवाओं से भी संभव है, लेकिन ये फिलहाल नवजोत सिंह सिद्धू के द्वारा लोगों को एक जागरूक करने की राय थी कि वो अपनी जीवन शैली में इन तमाम पहलुओं को अपनाएं। लेकिन इस पूरे मामले को लेकर तमाम लोगों ने उन पर आरोप भी लगाया, इस पूरे बयान से विवाद भी खड़ा हुआ। लेकिन अब दिल्ली High Court के इस पूरे आदेश के बाद इस विवाद का कहीं ना कहीं अंत जरूर हुआ, क्योंकि दिल्ली High Court ने यह कहा कि नवजोत सिंह सिद्धू को अपनी राय व्यक्त करने की आज़ादी है और ये आज़ादी उन्हें फिलहाल देश की जो संविधान है वो उन्हें प्रदान करता है। अगर किसी भी व्यक्ति को उनकी इस राय को मानना है तो वो माने, नहीं मानना है तो नहीं माने, लेकिन इस पूरे मामले में न्यायिक हस्तक्षेप की कोई आवश्यकता नहीं है, यानी कि High Court इस मामले में कोई आदेश जारी नहीं करेगा। यानी कि अब ये साफ है कि जो फिलहाल नवजोत सिंह सिद्धू के द्वारा बयान दिया गया उस बयान को लेकर किसी भी प्रकार से कोई आदेश High Court ने जारी करने से मना कर दिया और याचिकाकर्ता को यह नसीहत दी कि अगर याचिकाकर्ता चाहते हैं कि लोगों के बीच में जागरूकता आए तो वो सिगरेट और तंबाकू जैसे तमाम जो प्रतिबंधित चीज़ें हैं उसको लेकर एक प्रचार प्रसार करें जिससे लोगों में जागरूकता आए। इस प्रकार की याचिका दाखिल करने की आवश्यकता फिलहाल नहीं है। वीडियो जर्नलिस्ट संदीप कुमार के साथ Sushil Pandey, news nation, Delhi.
News nation अब WhatsApp पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए News Nation के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।